आज की वीडियो में हम लोग HCF क्या होता है वो जानेंगे और साथ ही साथ उससे रिलेटेड प्रॉब्लम को भी सॉल्व करेंगे। अब HCF का फुल फॉर्म होता है highest common factor and HCF is also called greatest common measure यानी कि GCM and greatest common divisor यानी कि GCD। तो अगर किसी प्रॉब्लम में पूछा जाए कि GCM बताओ इन सभी नंबर का या GCD बताओ, तो उसमें परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, बल्कि वो HCF ही होता है। तो अगर आपको HCF पता होगा तो उसका भी आंसर इजीली दे पाओगे। The greatest number which divides each of the two or more numbers is called HCF, यानी कि सबसे बड़ा नंबर, हाईएस्ट नंबर बोला गया था ना उसका फुल फॉर्म में, मतलब कि सबसे बड़ा नंबर जो डिवाइड कर देता है उन दोनों नंबर्स को, उसको ही हम लोग बोलेंगे HCF। जैसे कि एक एग्जांपल लेते हैं, 385 and 490, find the HCF of these numbers. तो सबसे पहले तो 385 को तोड़ेंगे, यानी कि छोटा करते जाएंगे उसको, फिर उसी तरह 490 को भी तोड़ना है, उसको फैक्टर करते जाना है बिल्कुल इस तरह। और फिर आता है 385 इक्वल्स टू 5 इंटू 7 इंटू 11। तो इस प्रॉब्लम में दो ठो नंबर है, 385 एंड 490, तो इन दोनों नंबर्स का ही HCF निकालना है, यानी कि वो नंबर ढूंढ कर निकालना है वो सबसे बड़ा नंबर जो इन दोनों को ही पूरी तरह से डिवाइड कर दे, रिमाइंडर ज़ीरो आ जाए। तो अब आते हैं नीचे की तरफ, 490 का भी कितना आया है, 2 इंटू फाइव इंटू सेवन इंटू सेवन। तो अब इन दोनों नंबर का फैक्टर्स तो निकल गया है। अब इसको देखते हैं कि इन दोनों में कौन-कौन सा नंबर सेम है, यानी कि सिमिलर है। तो 385 में 5 और 490 में भी 5 है, फिर 385 में 7 है, उसी तरह 490 में भी 7 है। और तो कुछ दोनों में सिमिलर दिख नहीं रहा है, दोनों में सिमिलर होना चाहिए। जैसे कि 490 में 2 है बट 385 में 2 नहीं है, तो हम 2 को कैंसिल कर देते हैं, उसको नहीं लेना है HCF में। उसी तरह 385 में 11 है और 490 में 11 नहीं है, तो उसको भी नहीं लेंगे। तो इसी तरह HCF में जो है हम लोग एक ठो 5 और एक ठो 7 ही लेंगे, क्योंकि वही दोनों नंबर दोनों में सेम है, एक भी ज़्यादा नहीं ले सकते, एक भी कम नहीं ले सकते, दोनों में कॉमन होना चाहिए, दोनों में सिमिलर होना चाहिए, उसी नंबर को ले लिया जाएगा। Therefore HCF equals to 5 into 7 equals to 35, यही हो गया आंसर। तो 385 और 490 का HCF जो है वो 35 है। अब हम लोग जो डेफिनेशन था उसके हिसाब से थोड़ा देख ले, तो 35 से अगर हम 385 को डिवाइड करते हैं तो देखो वो पूरी तरह से डिवाइड हो जाएगा।
और ये जो है ग्रेटेस्ट यानी कि हाईएस्ट नंबर है। उसी तरह अगर हम लोग 490 को भी 35 से डिवाइड करते हैं तो वो पूरी तरह से कट जाएगा और यही हो गया 490 का ग्रेटेस्ट नंबर जिससे कि वो डिवाइड हो जाए। इम्पॉर्टेंट नोट, किसी भी नंबर का HCF हम लोग तीन तरीका से निकाल सकते हैं और वो इस चार्ट में मैंने मेंशन किया है। यानी कि तीन तरीके से हम लोग HCM से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं, बट आंसर में कोई डिफरेंस नहीं होगा, बस उसका प्रोसेस जो है थोड़ा सा चेंज होगा, आंसर जो है सेम आएगा। तो number one, GCD by listing out the factors. हम लोग जानते हैं HCF को ही GCD कहा जाता है। इसको समझाने के लिए एक एग्जाम्पल दिया गया है 24 एंड 36, इन दोनों का ही, इन दोनों नंबर्स का ही GCD निकालना है। तो सबसे पहले इसका फैक्टर निकालेंगे। फैक्टर यानी कि वो सारा नंबर जिससे कि ये पूरी तरह डिवाइड हो जाए। तो इतने सारे नंबर है एक लाइन से, इन सब में से देखो सिर्फ जो 12 है दोनों में ही कॉमन आ रहा है, यानी कि 24 और 36 वो ग्रेटेस्ट यानी कि हाईएस्ट नंबर है। दोनों में सेम होना तो ज़रूरी ही है, हाईएस्ट नंबर आना भी ज़रूरी है, ठीक है। तो 12 ही वो नंबर है जो इन दोनों नंबर को पूरी तरह से डिवाइड कर सकता है और ये जो है ग्रेटेस्ट फैक्टर है। दोनों का फैक्टर निकाले हैं ना हम लोग अलग-अलग, तो 12 ही जो है ग्रेटेस्ट फैक्टर है जो 24 एंड 36 को पूरी तरह से डिवाइड कर दे रहा है। तो यही हो गया। सो GCD of 24 and 36 is 12। अब चलते हैं प्रोसेस नंबर 2 पे, GCD using repeated division. Repeated division, और आज का सम हम लोग उसी मेथड के बेस पे करेंगे, यानी कि यही मेथड हम लोग यूज़ करने वाले हैं क्योंकि ये ईजीएस्ट मेथड है मेरे हिसाब से। तो इसमें भी 24 एंड 36 का GCD कैसे निकलेगा, आराम से इसको टुकड़ा कर देते हैं, यानी कि डिवाइड करते जाते हैं छोटा-छोटा हथियार से। सबसे पहले 2 से, फिर 3 से, फिर और छोटा है तो 5, इस तरह से। तो देखो दोनों में जो है 2, 2 एंड 3, ये तीन नंबर जो है कॉमन है। तो GCD क्या हो गया, so therefore GCD equals to 2 into 2 into 3 equals to 12। यही हो गया GCD। रिपीटेड डिवीजन है ना, ये एक मेथड का नाम है, दूसरा मेथड। अब चलते हैं हम लोगों का फाइनल मेथड पे, GCD using prime factorization. Prime factorization यानी कि इसको छोटा से छोटा नंबर से काटते जाएंगे। 24 को पहले 2 से डिवाइड करते हैं तो 12 आ रहा है, फिर 12 को 2 से डिवाइड करो 6 आएगा।
फिर सिक्स को टू से डिवाइड करो थ्री आएगा। फिर फाइनली यही हो गया फैक्टर, प्राइम फैक्टर, यही हो गया prime factorization of the number twenty four. उसी तरह थर्टी सिक्स का भी निकालेंगे। सो फाइनली GCD क्या हो गया, GCD equals to two into two into three equals to twelve. तो ये तीनों मेथड जो है याद रखना चाहिए, क्योंकि ये तीनों मेथड से क्वेश्चन आ सकते हैं। मान लो कहीं लिखा हुआ है find the GCD using the prime factorization, तो उस समय तुम लोगों को यही मेथड इस्तेमाल करना होगा। कहीं अगर नहीं लिखा हुआ है, कुछ मेंशन नहीं किया हुआ है, सिर्फ पूछ रहा है कि HCF बताओ, तो वहाँ पे हम तीनों में से कोई भी एक मेथड यूज़ कर सकते हैं। मगर अगर कहीं बोलता है कि प्राइम फैक्टराइजेशन यूज़ कीजिए या फिर लिस्टिंग आउट द फैक्टर्स वाला प्रोसेस यूज़ कीजिए या फिर रिपीटेड डिवीज़न वाला, तो उस समय तुम लोगों को यही पार्टिकुलर जो तीनों जो है यही वाला प्रोसेस, यही वाला मेथड यूज़ करके सवाल बनाना होगा। अब चलते हैं दूसरे प्रॉब्लम की तरफ। Find the HCF of the following. Number A eighty four comma two seventy. तो उसी तरह एट्टी फोर को तोड़ते हैं, इसका भी फैक्टर निकालते हैं, फिर टू सेवेंटी को, फिर दोनों में जो भी नंबर कॉमन आ गया है उसको ही HCF में मल्टीप्लाई कर देंगे और वही हो जाएगा आंसर। तो एट्टी फोर इक्वल्स टू क्या आया है, two into two into three into seven into one, और टू सेवेंटी में two into five into three into three into three into one. तो देखिए एट्टी फोर और टू सेवेंटी में टू एंड थ्री ये दो नंबर जो है कॉमन है, तो इसको ही HCF में रखेंगे और दोनों को मल्टीप्लाई करो, यानी कि टू इंटू थ्री करते हैं। So therefore HCF equals to हो गया six. Number B one forty four, two one six and four hundred thirty two, इसका भी उसी तरह HCF निकलेगा। तीनों का फैक्टर करो, फिर तीनों में कॉमन नंबर ढूंढो, कॉमन नंबर मिल गया तो उन सबको मल्टीप्लाई कर दो और वही हो गया HCF। नंबर ए में सिर्फ दो ही ठो नंबर था, और यानी कि एट्टी फोर और टू सेवेंटी, और उसी का हम लोगों को HCF निकालना था। लेकिन नंबर बी में तीन नंबर one forty four, two hundred sixteen and four thirty two, तो इन तीनों का फैक्टर निकालेंगे। तो इतना याद रखना कि HCF में जिस नंबर को लेकर मल्टीप्लाई करना है, यानी कि जो नंबर कॉमन मिल रहा है वो नंबर्स तीनों फैक्टर्स में होना चाहिए, तीनों में, ऊपर में तीन है ना, तो तीनों में। अगर चार रहता तो फिर चारों में से हम लोग सेम नंबर ढूंढ कर निकालते और उसी को HCF में ले जाकर मल्टीप्लाई करते। Number C sixty, two seventy and three ninety, इन तीनों नंबर का निकालना है HCF। तो अब तो तुमको आ ही गया होगा तुम लोगों को। सिक्सटी का भी निकालो फैक्टर, टू सेवेंटी का भी और थ्री नाइन्टी का भी, तीनों का निकाल के देखो तीनों में कौन कॉमन है। तो इसमें तो हमको दिख रहा है टू तीनों में है, थ्री भी तीनों में है और फाइव भी तीनों में है। तो HCF equals to two into three into five equals to thirty. Number D Thirty six comma four twenty and nine hundred, इन तीनों का फैक्टर निकालना है। तीनों को तोड़ो, छोटा से छोटा भाग में तोड़ने का कोशिश करना है, यानी कि सबसे पहले हम लोग टू वाला तलवार ही यूज़ करते हैं। नाइन हंड्रेड को जो है काटने के लिए, यानी कि टुकड़ा करने के लिए, छोटा करने के लिए सबसे छोटा फैक्टर इस्तेमाल करते हैं जो कि टू है। उसके बाद थ्री लेते हैं, थ्री से नहीं जाता तो फोर लेके देखते हैं, फोर से नहीं जाता तो फाइव लेकर देखते हैं, इस तरह से। तो करते करते क्या आया है कॉमन, तीनों में जो है टू और एक टू और एक थ्री, तो ये तीन नंबर सेम है। तो HCF क्या होगा, two into two into into three equals to twelve. Number F one twenty eight, one thirty six and five hundred twelve, इसका भी HCF सेम तरीका से ही निकालेंगे। तीनों को डिवाइड करो, तीनों को छोटा करो और फिर देखते हैं क्या कॉमन है। तो तीनों नंबर में हमको तो तीन ठो टू कॉमन नज़र आ रहा है, तो therefore HCF equals to two into two into two equals to eight. Now I hope कि आप लोगों को HCF का कॉन्सेप्ट अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। तो इस वीडियो को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहें। See you on the next video. Thanks for watching.